हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैंने chicken बनाया प्रेशर कुकर में और जो chicken की रेसिपी है ना, इतनी आसान है कि कोई भी पहली बार बनाएगा ना तो एकदम अच्छा और एकदम परफेक्ट और साथ में टेस्टी बनेगा, जिससे कि आप खूब तारीफ़ें पाओगे। तो फ्रेंड, इसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको सबसे पहले मेरी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो ना मैंने यहाँ पे ले लिया है प्रेशर कुकर, तो गैस कर देंगे ऑन, इस पे रख देंगे प्रेशर कुकर और इसमें मैं डालूँगी तेल। तो यहाँ पे ना chicken बनाने के लिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ सरसों के तेल का। खाना बनाने के लिए जो भी तेल आप इस्तेमाल करते हैं आप उसे डाल सकते हैं, लेकिन एक बार सरसों के तेल में ज़रूर बनाइएगा, इससे जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे ना मैंने खड़े मसाले ले लिए, एक चम्मच जीरा, तेज़ पत्ता, लौंग, एक सूखी मिर्च और चार से पाँच काली मिर्च। तो तेल गर्म होने के बाद ना इन सबको जो है तेल में डाल देंगे और उसके बाद ना इन्हें चटकने देंगे। तो यहाँ पे ना धुआँ आ गया है। तो अब क्या करना है, यहाँ पे ना मैंने ले लिए हैं तीन मीडियम साइज़ प्याज जो कि चॉप करा हुआ है। यहाँ पे हमें जो है प्याज को ग्राइंड नहीं करना है, चॉप करके ही जो है प्याज लेंगे और इसे ना तब तक भून लेंगे जब तक कि जो प्याज का कलर है ना वो हल्का सा चेंज ना हो जाए, तब तक जो है इसे भूनना है मीडियम टू लो फ्लेम पे। गरम तेल में जो प्याज है वो बहुत जल्दी भून जाएगा। तो ना यहाँ पे मुझे जो है दो से तीन मिनट हो चुके हैं प्याज को भूनते हुए मीडियम टू लो फ्लेम पे, और जो प्याज का कलर है वो भी चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये देखिए इतना ही जो है ना हमें प्याज को यहाँ पे पहले भूनना है। तो बस अब क्या करना है, यहाँ पे डालेंगे हम एक बड़ा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट। प्याज को पहले ज़्यादा नहीं पकाया था क्योंकि अभी जो है लहसुन अदरक के साथ भी जो है प्याज को पकाएंगे। तो जो ना अब इसे जो है फिर से मिक्स कर लेंगे, यानी कि भून लेंगे प्याज के साथ, ताकि जो प्याज लहसुन का कच्चापन है वो थोड़ा सा दूर हो जाए। तब तक जो है इसे पका लेंगे और जो प्याज का कलर है वो थोड़ा सा और चेंज ना हो जाए, यानी कि जो प्याज है ना वो सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पे जो है प्याज का कलर चेंज हो चुका है। तो बस इतना ही इसे भूनना है। तो अब यहाँ पे डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पे लिए हैं तीन मीडियम साइज़ टमाटर जो कि मैंने चॉप कर रखा है। आप चाहे तो टमाटर को यहाँ पे जो है ग्राइंड कर सकते हैं और टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए तो इसके लिए मैंने यहाँ पे डाला है नमक स्वाद अनुसार। तो मैंने ना यहाँ पे डाला है डेढ़ चम्मच नमक। नमक डालने के बाद ना मैं यहाँ पे टमाटर को एक बार अच्छे से मिक्स कर लूँगी और एक बार अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद ना इसे जो है पाँच मिनट के लिए ढक के पका लेंगे ताकि जो टमाटर है वो जल्दी ही गल जाएंगे। तो यहाँ पे मुझे पाँच मिनट हो चुके हैं। तो कुकर का ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए जो टमाटर है वो काफ़ी सॉफ्ट हो चुके हैं। तो बस एक बार इसको करछी से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हल्का सा ना इसको करछी से इस तरीके से प्रेस कर लेंगे ताकि जो टमाटर है वो अच्छे से घुल जाए प्याज के साथ। तो बस अब यहाँ पे डालेंगे सूखे मसाले। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और साथ में लेंगे यहाँ पे आधी चम्मच हल्दी पाउडर।
और एक चम्मच धनिया पाउडर और यहाँ पे मैं डालूँगी एक चम्मच chicken masala. आप चाहे तो यहाँ पे गरम मसाले का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बस एक बार जो है इसे अच्छे से करेंगे मिक्स और दो मिनट के लिए ना इसे टमाटर के साथ अच्छे से भून लेंगे ताकि जो मसाले भी भून जाए और टमाटर भी अच्छे से भुन जाए। तो बस एक बार इसको जो है ढक के पका लेंगे दो मिनट के लिए और दो मिनट बाद फिर से ढक्कन हटाएँगे और ये देखिए जो टमाटर है ना हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं और जो तेल है वो भी सेपरेट हो चुका है। तो एक बार इसको फिर से करेंगे मिक्स और मिक्स करने के बाद ना अब यहाँ पे डालेंगे chicken. तो मैंने यहाँ पे जो है एक किलो chicken लिया था जो कि अच्छे से धो लिया है। तो बस इनको जो है मसालों में डाल देंगे। मसाले आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं, जितना आप chicken ले रहे हैं उस हिसाब से मसाले डालें। और chicken को मसालों में डालने के बाद ना chicken को जो है मसालों में भून लेंगे कम से कम दो से तीन मिनट के लिए। इससे क्या होगा कि chicken भी भून जाएगा और जो मसाले हैं वो chicken में अच्छे से चढ़ जाएँगे। तो बस दो मिनट बाद जो है इसे ना फिर से ढक के पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। इससे जो है chicken जल्दी पक जाएगा और सॉफ्ट भी हो जाएगा। तो बस जब तीन से चार मिनट हो जाएँ तो फिर से ढक्कन हटाएँगे कुकर का और ढक्कन हटा के ना एक बार फिर से ना chicken को मसालों के साथ फिर से मिक्स कर लेंगे, यानी कि भून लेंगे। इससे क्या होगा, जो chicken है ना वो अच्छे से भुन जाएगा और जो भुना हुआ chicken होता है ना मसालों के साथ, उसका जो टेस्ट होता है ना बहुत ही अच्छा होता है। आप इसे ना एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो एक बार भुनने के बाद फिर से ना मैं इसे ढक के पका लूँगी। तो इसी तरीके से ना कम से कम दो से तीन बार जो है ढक के पकाना है। तो यहाँ पे देखिए ढक्कन हटाएँगे दोबारा से और ये देखिए जब इस तरीके का होने लगे ना, यानी कि जो chicken हमने डाला था मसालों के साथ पकाने के लिए, तो जब इसमें से जो है तेल रिलीज़ हो जाए, निकलने लग जाए, यानी कि थोड़ा पानी छोड़ दे chicken, तो समझिए कि हमारा जो chicken है वो जो है भुन चुका है अच्छे से। तो अब क्या करना है, यहाँ पे हम डालेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पे ना एक गिलास पानी लिया है। अगर आप chicken चावल के साथ खाने के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पे ना आप पानी की जो क्वांटिटी है ना आप थोड़ा सा और बढ़ा सकते हैं। तो एक बार ना chicken को पानी में जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी कि जो ग्रेवी के लिए डाला है पानी उसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए जो chicken है ग्रेवी में अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो थोड़ा सा जो है ना पलटे पे जो भी मसाला लगा हुआ था तो उसके ऊपर जो है ना मैं पानी डाल दूँगी ताकि जो मसाला है वो सारा chicken में जाए। तो बस अब लगा देंगे कुकर का ढक्कन। और ढक्कन लगाने के बाद ना हम इस पर लगाएँगे दो सीटी। पहली सीटी हाई फ्लेम पे और दूसरी सीटी जैसे ही आने को हो तब ना गैस का जो फ्लेम है उसे कर देना है बंद। तो यहाँ पे पहली सीटी आ गई है, दूसरी भी आ गई है। तो यहाँ पे जो है chicken बन के तैयार है। तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे ना कुकर ठंडा हो चुका है, जो कुकर की सीटी है वो निकल चुकी है। तो अब जो है कुकर का ढक्कन खोलेंगे और ये देखिए, देखने में लग रहा है ना chicken एकदम लाजवाब और टेस्टी। जो भी देखे उसका मन तो ललचा ही जाएगा। तो ना आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जो भी फर्स्ट टाइम बनाएगा यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो इसे जो है कर देंगे गर्मा गर्म सर्व। तो फ्रेंड कैसी लगी आपको मेरी आज की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।